नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Rajasthan education में। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं राजस्थान पुलिस भर्ती 2019 के बारे में। आप सभी को पता है कि उसके आंसर की आ चुकी है, उसमें से कुछ बच्चों के कुछ नंबर बढ़े हैं, बाकियों के कुछ नंबर घटे हैं। तो अब हम जानने वाले हैं कि कितनी कट ऑफ रहेगी आपकी। यदि उतने नंबर आ रहे हैं, आपको कितने नंबर चाहिए कि आपको फिजिकल की तैयारी स्टार्ट कर देनी चाहिए और कितने नंबर पे आपका सिलेक्शन पक्का होगा। साथ ही हम बात करेंगे जिले वाइज कट ऑफ कितनी रहेगी, कि किस जिले से कितनी कट ऑफ जा सकती है। परंतु आगे बढ़ने से पहले जो भी विद्यार्थी इस चैनल पर नए हैं या जिन्होंने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, वह इस रेड कलर के बटन को प्रेस करके इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। साथ ही इस बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो भी वीडियो हम अपलोड करेंगे उसकी नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो सके और आप उस जानकारी से रूबरू हो सकें। इसके साथ ही हमने इसके लिए एक व्हाट्सएप ग्रुप बनाया है, जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। आप उस लिंक पे क्लिक करके उस व्हाट्सएप ग्रुप पे जुड़ सकते हैं और अगर कोई पूर्व चयनित विद्यार्थी इस या विद्यार्थी इस वीडियो को देख रहा है तो वो अपने एक्सपीरियंस उस ग्रुप पे शेयर कर सकता है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि क्या कट ऑफ रहने वाली है। तो देखिए, ये जिले वाइज कट ऑफ है। इसमें मैंने जनरल के लिए, ओबीसी के लिए, एससी और एसटी कैंडिडेट के लिए बताई है। यदि ईडब्ल्यूएस वाले अपनी कट ऑफ जानना चाहते हैं तो इससे पाँच या छः नंबर कट ऑफ अपनी कम कर लीजिए। सेम जो महिला अभ्यर्थी हैं वो भी पाँच से छः नंबर अपने कम कर सकते हैं। तो देखिए, बारह जिले की बात करें तो बारह जिले में क्या है, कंपटीशन काफ़ी हाई है। ये कट ऑफ हमने वैकेंसीज के आधार पे और किस जिले से कितने फॉर्म भरे गए हैं उसके आधार पे तैयार की है। तो बारह जिले से जो कट ऑफ है वो अड़सठ से चौहत्तर के बीच में रहने वाली, ये फाइनल कट ऑफ की हम बात कर रहे हैं, ठीक है। और जो ओबीसी के लिए है वो छियासठ से सत्तर के बीच में रहने वाली है। एससी के लिए यहाँ पे कोई वैकेंसी नहीं थी और एसटी के लिए भी कोई वैकेंसी अवेलेबल नहीं थी। बाड़मेर की बात करें तो बाड़मेर के लिए सत्तर से पचहत्तर, ओबीसी के लिए छियासठ से सत्तर, एससी के लिए तिरपन टू अट्ठावन और एसटी के लिए छियालीस से इक्यावन रहने वाली है। उसी प्रकार भरतपुर में यह बहत्तर से अठहत्तर, यहाँ पे ओबीसी के लिए कोई वैकेंसी थी नहीं, एससी के लिए पैंसठ से सत्तर और एसटी के लिए पचपन टू साठ रहने वाली है। यहाँ पे आप मान के चलिएगा कि ईडब्ल्यूएस वाले इससे फिर बता रहा हूँ कि पाँच से छः नंबर कम मान के चले और महिला अभ्यर्थी भी सेम पाँच से छः नंबर कम मान के चले। भीलवाड़ा के लिए तिरसठ से सत्तर, ओबीसी के लिए छप्पन टू इकसठ, एससी के लिए पचास से तिरपन और एसटी के लिए है पैंतालीस से अड़तालीस रहेगी। वहीं बीकानेर के लिए सत्तर से पचहत्तर जो है वो जनरल की कट ऑफ, ओबीसी की साठ से पैंसठ, एससी के लिए fifty two, fifty two to fifty six और एसटी के लिए फिफ्टी टू फिफ्टी थ्री रहने वाली है। वहीं बूंदी के लिए सत्तर से पचहत्तर, ओबीसी के लिए साठ से छिया, बासठ से छियासठ, एससी के लिए बावन से छप्पन और एसटी के लिए पचास से तिरपन रहेगी। ये मैं जिले वाइज कट ऑफ आपको बता रहा हूँ। बाद में हर जिले के लिए भी एक अलग अलग डेटा आपको दे दिया जाएगा, इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे व्हाट्सएप में जुड़ें, अपना एक्सपीरियंस शेयर करें, अपने नंबर शेयर करें, ताकि हमको ज़्यादा से ज़्यादा नॉलेज मिल सके। बीकानेर और बूंदी की हो चुकी है। चित्तौड़गढ़ के लिए सड़सठ से छिहत्तर, मैं एक बार में बता देता हूँ। चूरू के लिए जनरल के लिए सत्तर से पचहत्तर, दौसा के जनरल विद्यार्थियों के लिए पचहत्तर से अस्सी, धौलपुर के लिए पचहत्तर से सतहत्तर, डूंगरपुर टीएसपी एरिया जो है वहाँ पर चूँकि कम जाती है इसलिए अड़सठ से पचहत्तर और हनुमानगढ़ के लिए तिहत्तर से अठहत्तर ये जनरल कैटेगरी वाले हैं। ओबीसी की बात करें तो चित्तौड़गढ़ में साठ से पैंसठ, चूरू में साठ टू पैंसठ, दौसा में सत्तर से पचहत्तर, दौसा में कट ऑफ थोड़ी हाई जाती है हमेशा, धौलपुर में उनहत्तर से बहत्तर है, डूंगरपुर टीएसपी में ओबीसी की कोई वैकेंसी नहीं थी, वहीं हनुमानगढ़ में छियासठ से सत्तर जा सकती है। चित्तौड़गढ़ के यदि एससी की बात करें तो बावन से अट्ठावन, चूरू में बावन से छप्पन, दौसा में साठ टू पैंसठ, धौलपुर में छप्पन से साठ, डूंगरपुर टीएसपी में पचास टू पचपन, हनुमानगढ़ में पचपन टू साठ जा सकती है। वहीं चित्तौड़गढ़ के एसटी कैंडिडेटों की जो कट ऑफ है वो पैंतालीस से पचास, चूरू के लिए पचास से तिरपन, दौसा में इसके लिए एसटी कैंडिडेट के लिए कोई वैकेंसी नहीं थी, धौलपुर में पचपन पर, डूंगरपुर में बयालीस टू छियालीस और हनुमानगढ़ में तैंतालीस से पचास जा सकती है। जैसलमेर के विद्यार्थियों में जनरल की कट ऑफ अड़सठ से चौहत्तर, वहीं ओबीसी की इकसठ से सड़सठ, ओबीसी एससी की बावन से सत्तावन और एसटी की सत्तावन टू सैंतालीस टू तिरपन जा सकती है। वहीं जालौर में अड़सठ से चौहत्तर जनरल के विद्यार्थियों के लिए, इकसठ से सड़सठ ओबीसी के विद्यार्थियों के लिए, एससी के विद्यार्थियों के लिए बावन से सत्तावन और एसटी के विद्यार्थियों के लिए सैंतालीस से तिरपन रहने की उम्मीद है। झालावाड़ में यह छियासठ से चौहत्तर, साठ से छियासठ, पचास से पचपन और पैंतालीस से पचास जा सकती है। वहीं झुंझुनू में यह पचहत्तर सौ अस्सी, झुंझुनू में कट ऑफ थोड़ी हाई हो जाती है जनरल के विद्यार्थियों की, और ओबीसी की अड़सठ से चौहत्तर, ओबी एससी की बावन से छप्पन और एसटी के पचास से तिरपन जा सकती है। करौली के विद्यार्थियों के लिए बावन बहत्तर से छिहत्तर, ओबीसी के लिए छियासठ टू सत्तर, एससी के लिए छप्पन टू बासठ और एसटी के विद्यार्थियों के लिए कोई वैकेंसी नहीं थी। कोटा सिटी की यदि बात करें तो इकहत्तर से छिहत्तर, पैंसठ टू सत्तर, बावन से सत्तावन, पैंतालीस से इक्यावन जा सकती है। वहीं नागौर के लिए यह कट ऑफ सत्तर टू पचहत्तर, साठ से पैंसठ, पचास टू पचपन और अड़तालीस टू बावन जा सकती है। ठीक है, पाली के विद्यार्थियों की बात करें तो पाली के पाली से जिन विद्यार्थियों ने फॉर्म भरा है उनके जनरल के विद्यार्थियों के लिए यह कट ऑफ, अभ्यर्थियों के लिए कट ऑफ पैंसठ से बहत्तर, ओबीसी के लिए साठ से पैंसठ, एससी के लिए अड़तालीस से तिरपन और एसटी के लिए तैंतालीस से सैंतालीस। वहीं प्रतापगढ़ के टीएसपी एरिया के लिए, चूँकि प्रतापगढ़ टीएसपी एरिया में आता है इसलिए सत्तर से छिहत्तर, ओबीसी की यहाँ कोई वैकेंसी थी नहीं, एससी के लिए पचास से पचपन और एसटी के लिए चालीस से छियालीस जा सकती है। वहीं राजसमंद में यह सत्तर से पचहत्तर जनरल के लिए, साठ से पैंसठ ओबीसी के लिए, बावन से छप्पन एससी के लिए, अड़तालीस से इक्यावन एसटी के लिए जा सकती है। सवाई माधोपुर में जनरल के लिए बहत्तर से अठहत्तर, ओबीसी के लिए साठ से छियासठ से सत्तर, एससी के लिए साठ से पैंसठ और यहाँ एसटी के लिए कोई वैकेंसी थी नहीं।
सीकर के लिए बहत्तर से अठहत्तर, अड़सठ से तिहत्तर, बासठ टू पैंसठ और सत्तावन टू सिक्सटी टू जा सकती है। वहीं सिरोही एन टी एस पी यानी non T S P area के लिए ये सत्तर से अठहत्तर, छियासठ से इकहत्तर, सत्तावन से बासठ और पचास से पचपन जाने की उम्मीद है। वहीं पे सिरोही का जो टी एस पी एरिया है, ट्राइबल शेड्यूल एरिया है जो, उसके लिए पचहत्तर टू अस्सी, एस सी, ओ बी सी और एस सी के लिए कोई वैकेंसी थी नहीं और एस टी के लिए बावन से साठ जाने की उम्मीद है। ठीक, यदि जयपुर कमिश्नरेट की बात करें जहाँ पे ज़्यादातर विद्यार्थी फॉर्म भरते हैं और लगना चाहते हैं, तो उसकी पैंसठ से बहत्तर, बावन से बासठ, पचपन से बासठ, अड़तालीस से बावन और पैंतालीस टू पचास जा सकती है। वहीं पे जोधपुर कमिश्नरेट ऑफिस की है अड़सठ से पचहत्तर, अट्ठावन टू पैंसठ, पचास टू पचपन और पैंतालीस टू पचास जा सकती है। जयपुर रूरल में ही है बहत्तर से अठहत्तर, छियासठ से बहत्तर और एस सी के लिए कोई वैकेंसी नहीं थी और एस टी के लिए बासठ से छियासठ हो सकती है। वहीं पे जोधपुर रूरल के लिए बहत्तर से अठहत्तर, पैंसठ से इकहत्तर, पचास टू पचपन और पैंतालीस टू पचास जा सकती है। और कोटा रूरल के लिए साठ से बहत्तर, अट्ठावन से पैंसठ, पचास से पचपन, पैंतालीस से पचास जा सकती है। ठीक है, बाकी की आप देख सकते हैं यहाँ पे M B C Kherwara, Hari Rani battalion, Jai Ajmer first battalion, Jodhpur second battalion, Kota third battalion, Bikaner fourth battalion, Jaipur eighth battalion, New Delhi nine battalion Tonk, ten battalion Bikaner, इन सब की कट ऑफ आप देख सकते हैं कि कैसे कैसे जा रही है। तो यदि आपके इतने नंबर आ रहे हैं तो आप ये मान के चलिए कि आपका सिलेक्शन पक्का होने वाला है। आप अपने फिजिकल की तैयारी अच्छे से स्टार्ट कर दीजिए, दम लगा के फिजिकल कीजिए। ठीक है, ये और आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से ज़रूर जुड़ जाइएगा क्योंकि वहाँ पे बहुत सारे विद्यार्थी और भी जुड़ेंगे, उन सबसे आप डिस्कस कर सकते हैं कि फिजिकल की तैयारी किस तरह करनी है, किस तरह से दौड़ लगानी चाहिए, बाकी वगैरह वगैरह। तो चलते हैं, फिर मिलते हैं अगली वीडियो में अगली अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।